आपके कारोबार के लिए फंड और लून जुटाने तक बिग ब्लिस हर कारोबारी की खुशियों की चाबी खुशियों की अपनी दुकान चालू पैराई सीजन 2021 के पहले साड तीन महिने पहली अक्टूबर 2021 से 15 जन्वरी 2022 तक चीनी का उत्पादन 6.04 फीजदी बढ़कर 151.04 एक लाक टन का हो चुका है जबकि पिछले पैराई सीजन में इस दौरान केवल 142.78 लाक टन चीनी का ही उत्पादन हुआ था 45 पैराई सीजन में 504 मिलों ने पैराई चल रही है जबकि पिछले पैराई सीजन की समान अवदी में केवल 487 मिलों में ही पैराई आरंब हो पाई थी Indian Sugar Miles Association यानि की इसमा इसमा के अनुसार 42 पैराई सीजन में महाराष्ट में 15 जन्वरी 2021 तक 58 दशम लब 42 लाग टन चीनी का उत्पादन हुआ है जबकि पिछले साल इस समय तक केवल 51 दशम लब 55 लाग टन का ही उत्पादन हुआ था राज्य में 192 चीनी मिलों में पैराई आरंब हो चुकी है जबकि पिछले साल इस समय तक केवल 181 चीनी मिलो में ही पैराई आरंब हो पाई थी उत्तर प्रदेश में चालू पैराई सीजन में मिलो में देड़ से गन्ने की पैराई आरंब होई थी हाला कि 15 जनवरी तक राज्य की सभी 120 चीनी मिलो ने पैराई आरंब कर दी है राज्य में 15 जनवरी 2022 तक 40 दशमलब 1.7 लाग टन चीनी का उतपादन हुआ है जो कि पिछले पैराई सीजन की समान अबदी के 42 दशमलब 9.9 लाग टन से कम ही है वही गरनाटक में 15 जनवरी 2022 तक 33 दशमलब 2.0 लाग टन चीनी का उतपादन हो चुका है जबकि पिछले पैराई सीजन की समान अबदी में केवल 29.8 लाग टन चीनी का ही उतपादन हुआ था राज्य में 45 पैराई सीजन में 70 मिलों में गन्ने की पैराई चल रही है गुजरात में 45 जनवरी 2022 तक 15 चीनी मिलों ने पैराई आरंब कर दी है तथा 4.4 लाग टन चीनी का उतपादन भी हो चुका है जबकि पिछले पैराई सीजन की समान अबदी में राज्य की मिलों ने 4.4 लाग टन चीनी का उतपादन किया था तमिल लाडू में 45 जनवरी तक राज्य की मिलों ने 2.1 लाग टन चीनी का उतपादन किया है जबकि पिछले पेराई सीजन की समान अवदी में राज्य में एक दशम लब दो तिन लागटन चीनी का ही उत्पादन हुआ था देश के अन्ने राज्यों जैसे की उत्राखंड, बिहार, हरियाना, मंध्य प्रदेश, तमिलनाडू और तेलंगाना में 15 जन्वरी 2022 तक 81 चीनी हो चुकी है, जबकि पिछले फसल सीजन की समान अवदी में केवल 4,5 लाख टन की शिपमेंट ही हुई थी, जन्वरी तक करीब 7 लाख टन चीनी निडियात के लिए पाइपलाइन में है विलेट पोर्ड, मार्केट टाइम्स, टीवी करी करें झाल, जन्वरी भाइपला टन्रेशायत के लिखले।